JJP के वरिष्ठ नेता Digvijay Chautala जो अपनी बेबाकी के लिए जाने जाते हैं, फिलहाल रोहतक में हैं, बात करते हैं। आज आ, कुछ मीटिंग ली है एक तो INSO की और उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में मीडिया से रूबरू हुए। सर स्वागत आपका।
जी धन्यवाद।
आज आ, कुछ निर्णय लिए गए हैं, बड़े अहम निर्णय बताए जा रहे हैं जो आपकी INSO की मीटिंग ली गई है।
हाँ, INSO ने जो छात्र संघ चुनाव का विषय है उसको लेकर के आज फैसला किया है। मैं भी INSO की मीटिंग में ऑनरी तौर पर शामिल हुआ था, तो INSO में नहीं हूं मैं, मगर उनने मुझे बुलाया और क्योंकि समय समय पर राय लेते हैं, आज INSO ने ये फैसला लिया है कि इस वर्ष छात्र संघ के प्रत्यक्ष तौर पर चुनाव जरूर हों, क्योंकि सरकार ने ये कमिटमेंट किया था, वादा किया था, और दो साल क्योंकि कोरोना में नहीं हुए हम मान लेते हैं, एक वर्ष क्योंकि एडमिशन लेट हो गए और यूजीसी की गाइडलाइंस थी हम उसको भी सहमत मान लेते हैं, मगर इस वर्ष क्योंकि अब सब नॉर्मलसी पे आ चुका है, प्रत्यक्ष तो चुनाव जो है, प्रत्यक्ष तौर पर चुनाव जरूर होने चाहिए। इस पे INSO जो है वो कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगी।
INSO की पुरानी डिमांड रही, काफी संघर्ष रहा है, आपकी जो टीम है यूथ ने काफी संघर्ष भी किया इसको लेकर, सरकार में आपका हिस्सा भी है, उसके बावजूद काफी देरी नहीं हो गई है क्या?
हम अपने हम अपने हिस्से अनुरूप नहीं, देरी तो क्योंकि कोरोना रहा, जैसे मैंने कहा, जब मांग को माना उसके पश्चात तो चुनाव ही आ गए विधानसभा के, और उसके बाद दो साल कोरोना रहा, और एक वर्ष क्योंकि अब ये मान लेता हूं यूजीसी की गाइडलाइंस थी, मगर इस वर्ष जो है एडमिनिस्ट्रेशन के पास कोई एक्सक्यूज नहीं है, तो चुनाव जरूर होने चाहिए। हम अपनी नई लीडरशिप को उभरने से नहीं रोक सकते।
अगर सरकार आपके मनमाफिक फैसला नहीं लेती है then क्या स्टैंड रहेगा आप लोगों का
नहीं, ये तो INSO ने फैसला करना है, INSO के साथ ही फैसला करेंगे। और उनकी आज जो नीयत थी और उनकी जो सोच थी वो स्पष्ट थी कि फिर हमें इसके लिए चाहे सड़कों पर उतरना पड़े, आ, हम उससे पीछे नहीं।
अपनी सरकार के खिलाफ?
कई बार मुद्दों के लिए ज्वलन जो लोगों की भावना है उसकी कदर करते हुए सड़कों पर लोगों के साथ भी खड़ा होना पड़ता है, चाहे वो अपनी सरकार के खिलाफ ही क्यों ना हो।
चलिए स्टूडेंट्स से इधर एक अलग इशू पे बात करें, क्योंकि आप काफी बोल्ड स्टेटमेंट के लिए जाने जाते हैं, आपसे उम्मीद करते हैं लोग काफी कि आप निष्पक्ष अपनी बात कहेंगे। सरपंचों को काफी दिक्कतें हैं ई टेंडरिंग को लेकर, वो लगातार धरने पे बैठे हैं, आपका क्या स्टैंड इस मामले में?
नहीं, मैं तो वैसे ही कहता हूं, डे वन से कहता हूं कि सरपंचों, देखो सरपंच कौन है, हमारे में से कोई ना कोई सरपंच बना है। जो हमारे haryana का परिवार है उसका एक जिम्मेवार आदमी है जो जिसको गांव ने हजारों वोटों ने जिता करके भेजा है। अब उसे ये सोच के अधिकार दिया है कि ये पांच साल काम करवाए।
वो काम कैसे कराएगा? अपनी कलम की ताकत से। अगर उसकी कलम की ताकत की शाही कम कर दी जाएगी तो फिर दिक्कत तो होगी ना।
लेकिन आपके जो आपकी पार्टी के नेता हैं, पंचायत मंत्री हैं, उनका रुख कुछ अलग ही है।
पंचायत मंत्री ने भी कहा है भाई मेरे पास आओ, मेरे साथ बैठो, ई टेंडरिंग तो रहेगी मगर उसकी लिमिट क्या हो उस पर चर्चा करने के लिए हम तैयार हैं। मगर अभी तक दोनों पक्षों में कोई सहमति नहीं बन पाई, जिसको देख करके मुझे चिंता होती है कि जल्द से जल्द बन जानी चाहिए।
एक सवाल और है कि प्रदेश की फिलहाल की जो सियासत जो चल रही है, एक बड़ी चर्चाएं चली हुई हैं सोशल मीडिया पे भी आपने देखा होगा कि इनेलो और कांग्रेस का गठबंधन हो सकता है, क्या मानते हैं आप?
ये तो आ, मैं इसके बारे में जब सोचता हूं तो मुझे कई बार हंसी भी आती है और कई बार मैं आ, हैरान भी हो जाता हूं कि जिन्होंने चौटाला साहब को दस-दस साल की कैद के अंदर रखा, जुर्म ढाए, डॉक्टर अजय सिंह चौटाला जी को बेकसूर होते हुए बिना किसी वजह के दस साल की कैद सुना दी, अगर वो अभय सिंह जी भी कॉम्प्रोमाइज कर जाएंगे हुड्डा जी के साथ तो इससे शर्मसार बात मेरे हिसाब से जब वो रात को सोएंगे तो उनकी जो है ना, उनके, उनकी आत्मा ही नहीं मानेगी इस बात को लेकर के कि हुड्डा के साथ भी तूने हाथ मिलाया।
राजनीति में कोई स्थायी दुश्मनी या दोस्ती नहीं होती है।
दुश्मन की बात नहीं है ये। वे स्वयं कहा करते थे अभय सिंह जी कि मेरी सात पीढ़ियां भी भूपेंद्र हुड्डा के साथ हाथ नहीं मिलाएंगी।
एक सवाल मेरा यह है कि पिछले दिनों गृह मंत्री ने एक स्टेटमेंट दी है कि दसों की दसों सीटें जो है भाजपा की झोली में डालने की अपील की है, तो कैसे देखते हैं आप, गठबंधन में आप लोग?
नहीं नहीं, तो वो तो सभी करते हैं। जब हम अपनी पार्टी की, वो उनकी रैली थी, उनकी रैली में हमारा अभी तक कोई चुनावी गठबंधन नहीं हुआ है, तो वो अपने वर्कर्स को प्रोत्साहित करने के लिए कहेंगे। हम भी जब भिवानी में रैली कर रहे थे, हम भी कह रहे थे कि दुष्यंत को अगला मुख्यमंत्री बनाना है, तो ये सवाल आप bjp वालों से भी पूछते होंगे।
तो आपका मानना है कि सिर्फ एक मोटिवेशन के लिए उन्होंने कहा है।
भाई अपने कार्यकर्ताओं की, उनको प्रोत्साहित करने के लिए, उनमें ऊर्जा का संचार करने के लिए राजनीति में अमूमन ऐसी बातें कही जाती हैं।
अभय सिंह चौटाला पदयात्रा की बात कर रहे हैं,
जब कर लेंगे तब चर्चा कर लेंगे।
शुक्रिया।
Thank you.
तो ये थे Digvijay Chautala, बड़ी बेबाकी से अपने इन्होंने अपनी पूरी बात रखी है, और चाहे वो पॉलिटिकल रहे हों या फिर स्टूडेंट से जुड़े इशू रहे हों, बड़ा साफगोई से अपनी बात रखने के लिए जाने जाते हैं और उसी अंदाज में आज इन्होंने अपनी बात रखी है। देवेंद्र डांगी, रोहतक।